भक्तों, क्या आप किसी से सच्चा प्यार करते हैं और वह व्यक्ति आपसे प्यार नहीं करता? आप चाहते हैं उस व्यक्ति को अपने करीब लाना, चाहते हैं कि वह भी उतना ही प्यार करे जितना कि आप उससे करते हैं, चाहते हैं कि वह व्यक्ति आपकी हर बात माने, आपकी इच्छा अनुसार कार्य करने लगे। तो भक्तों, आज हम आपकी इस समस्या को ध्यान में रखते हुए बहुत ही पावरफुल और महाशक्तिशाली विधि आज हम आपको बताएंगे, जिसको करके आप किसी भी स्त्री पुरुष, किसी भी गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड, पति पत्नी या किसी का भी आसानी से वशीकरण कर सकते हैं और उस इंसान को अपने करीब ला सकते हैं, उस इंसान से अपनी इच्छा अनुसार कार्य करवा सकते हैं। यह प्यार में जीत हासिल करने का बहुत ही पावरफुल और महाशक्तिशाली टोटका है। और भक्तों, इससे पहले हमने जिसको भी यह विधि बताई है उसमें से सभी का काम हुआ है। आप भी इसे ज़रूर से ज़रूर करके देखें, आपका भी काम 100% होगा। हम जो भी उपाय लेकर आते हैं उसे हम पहले खुद से प्रैक्टिकल करके देखते हैं, तभी आप तक लेकर आते हैं। यह भी हमने पहले खुद से प्रैक्टिकल किया है, तभी आज हम आपको बता रहे हैं और हमें इसके अचूक परिणाम देखने को मिले हैं। तो भक्तों, इस विधि को करने के लिए आपको बहुत ज़्यादा सामग्री की भी आवश्यकता नहीं है, ना ही किसी तांत्रिक, ना ही किसी बाबा पंडित के पास जाने की आवश्यकता है। आप खुद से घर बैठे कोई भी स्त्री पुरुष खुद से इस विधि को कर सकता है। तो चलिए अब मैं आपको इसकी पूरी विधि बताता हूँ कि कैसे और किस प्रकार से आपको इसको करना है। इसको करने के लिए आपको 7 लौंग की आवश्यकता होगी। ध्यान रहे, लौंग इसमें आपको फूल वाली लेनी है, साबुत होनी चाहिए, इस प्रकार की, टूटी फूटी न हो। 7 आपको साबुत लौंग की आवश्यकता होगी, एक लाल मार्कर पेन और एक वाइट पेपर की इसमें आवश्यकता होगी। आपको क्या करना है, सबसे पहले उस स्त्री या पुरुष का आपको मन ही मन दिलो दिमाग में एक छवि सी तैयार कर लेनी है, उसका चेहरा अपने दिमाग में बसा लेना है और इस प्रकार से लौंग को अपने हाथ में रख लेना है। ठीक है, सीधे हाथ में आपको लौंग रखनी है। और एक मंत्र हम बता रहे हैं जो कि वशीकरण का बहुत ही पावरफुल मंत्र है। ठीक है, ध्यान से देख लीजिए, यह एक रियल और सच्चा मंत्र है। मंत्र हम आपको बोल करके भी बता रहे हैं। आपको मंत्र के बीच में उस स्त्री या पुरुष के नाम का उच्चारण करना है जिसका भी आप वशीकरण करना चाहते हैं। तो मंत्र इस प्रकार है: ओम ह्रीं बंगलामुखी अमुकम वाचम मुखम पदम स्तंभे जीवम कीलम बुद्धिम वसम ह्रीं ओम स्वाहा। इस प्रकार से आपको सिर्फ 7 बार यह मंत्र बोलना है। सिर्फ 7 बार इसके ऊपर मंत्र बोलेंगे तो यह लौंग सिद्ध हो जाएगी। 7 बार मंत्र बोलने से ही यह लौंग सिद्ध हो जाती हैं। ठीक है, अब आपको क्या करना है, इन लौंग को इस जो भी आपने ये पेपर लिया है इस पेपर पर इस प्रकार से रख लेना है। और हम फिर से बता रहे हैं, यहाँ पर अमुक के स्थान पर उस स्त्री या पुरुष के नाम का उच्चारण करना है और लौंग को इस प्रकार से रख लेना है कागज़ में और इसको बंद करके इस प्रकार से बंद कर लेना है। अब आपको क्या करना है, इसको, इस पुड़िया को आपको ऐसे स्थान पर रखना है, अपने शरीर में ऐसी जगह पर रखना है जहाँ पर आपको सबसे ज़्यादा पसीना आता हो, ठीक है, वहाँ पर आपको इसको रखना है। और एक दिन तक या 24 घंटे, कम से कम 24 घंटे तक आपको इसको अपने पास रखना है, ठीक है। पसीना नहीं भी लगता है इसके ऊपर तो भी कोई बात नहीं, तब भी यह काम करता है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, 24 घंटे के बाद इसमें से एक लौंग लेनी है और पीस करके उस स्त्री या पुरुष को आपको किसी भी चीज़ में मिला करके, खाने में किसी भी चीज़ में मिला करके आपको खिला देनी है। सात दिनों तक यह सात लौंग आपको खिलानी है और सात दिन के बाद आप देखेंगे जिसके लिए भी यह विधि आप कर रहे थे वह स्त्री पुरुष आपके वश में होगा और आपकी इच्छा अनुसार कार्य करने लगेगा। और भले ही आप से कितना भी नफरत करता हो, वह आपसे उतना ही प्यार करेगा जितना कि आप करते हैं।